Hello everyone, this case is Sharad Kumar versus Government of Delhi. ये 2002 का केस है। इस केस में शरद कुमार जो कि एपेलेंट है, ये एरिया सेल्स एग्जीक्यूटिव की पोस्ट पर होते हैं और इन्हें सडनली ही उनकी सर्विस से निकाल दिया जाता है बिना किसी नोटिस के। इसी के साथ यहाँ पे जो मैटर है उसके रिगार्डिंग कॉन्सिलेशन ऑफिसर जब कोई भी सॉल्यूशन नहीं निकाल पाते तो एक फेलियर रिपोर्ट जो है गवर्नमेंट को सेंड कर देते हैं। इसी के साथ गवर्नमेंट यहाँ पे इस मैटर को, इस डिस्प्यूट को रेफर करने से मना कर देती है और ये रीज़न देती है कि यहाँ पे जो शरद कुमार हैं वो वर्कमैन नहीं है as per section two clause five of Indian Industrial Dispute Act. अब जबकि वो वर्कमैन नहीं है तो कोई इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट नहीं बनता है और यहाँ पर इसीलिए ये मैटर जो है आगे रेफर नहीं होगा। इसके साथ ही यहाँ पे शरद कुमार जो हैं एक रिट पिटिशन फाइल करते हैं, मैंडमस की रिट पिटिशन वो हाई कोर्ट में फाइल करते हैं। इसके बाद यहाँ पे हाई कोर्ट उनके पिटिशन डिसमिस कर देता है और ये कहता है कि गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने जो भी डिसीजन दिया है वो बिल्कुल सही है। वो सेक्शन टेन क्लॉज वन और सेक्शन ट्वेल्व क्लॉज फाइव को एक साथ ट्रीट करते हैं और ये कहते हैं जबकि ये गवर्नमेंट की डिस्क्रिशनरी पावर है कि वो मैटर को रेफर करे या ना करे, तो यहाँ पे ये गवर्नमेंट के ऊपर है। और सेकेंड चीज़ यहाँ पे वो जो गवर्नमेंट का रीज़न होता है उस रीज़न को सुनते हुए उसको उनको सही लगता है। और इसी के साथ यहाँ पे लीगल इशू अराइज होता है कि क्या यहाँ पे जो गवर्नमेंट है वो मेरिट के बेस पे, डिस्प्यूट के मेरिट के बेस पे ये डिसाइड कर सकती है आ, कि कोई पर्सन वर्कमैन है या नहीं, क्या डिस्प्यूट के मेरिट के बेस पे ही गवर्नमेंट आगे का प्रोसीजर देख सकती है या नहीं देख सकती है। तो यहाँ पे सबसे पहले जो है कोर्ट कहता है कि गवर्नमेंट को, अगर गवर्नमेंट यहाँ पे डिस्क्रिशनरी है, उसकी डिस्क्रिशन पावर है कि वो चाहे तो मैटर को आगे रेफर करे या ना करे, बट अगर इन केस वो मैटर को रेफर नहीं करती है तो यहाँ पे गवर्नमेंट को प्रॉपर रीज़न देने होंगे। और यहाँ पे वो सारे रीज़न खाली ऐसे नहीं है कि वो डिस्प्यूट के मेरिट के बेस पर ही हो, यहाँ पे गवर्नमेंट को बाकी सारे और फैक्ट भी देखने होंगे और यहाँ पे ओरल जो एविडेंसेस होते हैं हमारे उन्हें भी देखना होगा कि क्या यहाँ पे पूरा डिस्प्यूट क्या है, खाली एक पार्टी के बेसिस पे डिसाइड नहीं होगा। दूसरी चीज़ यहाँ पे कोर्ट डिसाइड करते हुए ये कहती है कि जो अपीलेंट है, अपीलेंट यहाँ पे इस केस में वो जनरली जो डिसीजन है वो अपीलेंट के फेवर में देती है और इसके साथ यहाँ पे ये डिसाइड करती है कि ये डिसाइड करने के लिए कि कोई पर्सन वर्कमैन है या नहीं, उसकी क्या ड्यूटी है और उसकी क्या पोस्ट है, ये देखना बहुत ज़रूरी है। और इसी के रिगार्डिंग यहाँ पे कोर्ट ये कहती है कि खाली हम उस पर्सन की ड्यूटी पर नहीं जाएंगे, सॉरी, खाली हम उस पर्सन के पोस्ट पर नहीं जाएंगे क्योंकि कई बार पोस्ट के साथ वो पर्सन और भी काम करता है। तो यहाँ पे जो शरद कुमार होते हैं वो एरिया सेल्स एग्जीक्यूटिव होते हैं, जिसके बेसिस पर अगर देखा जाए तो वो वर्कमैन नहीं है। बट यहाँ पे अगर हम उनकी ड्यूटीज़ देखें तो यहाँ पे वो काफ़ी जो है वो और काम कर रहे हैं और उनकी ड्यूटीज़ के बेसिस पे ये चीज़ क्लियर होती है कि वो वर्कमैन है। और इसी के साथ यहाँ पे कई बार ऐसा होता है कि एक पर्सन, एक एम्प्लॉय कई ड्यूटीज़ परफॉर्म करता है। तो जब हमारे पास काफ़ी ड्यूटीज़ होती हैं तो ऐसे में एक प्रिंसिपल ड्यूटी को देखा जाता है कि वो वर्कमैन कौन सी प्रिंसिपल ड्यूटी को एक्सरसाइज कर रहा है। तो इसी के रिगार्डिंग जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट के पास ये पावर नहीं है कि वो एडजुडिकेट करे जो भी यहाँ पे डिस्प्यूट है उसके मेरिट पर, और इसी के साथ जो है मेरिट के डिस्प्यूट के बेसिस पे, डिस्प्यूट के मेरिट के बेसिस पे यहाँ पे गवर्नमेंट जो है कोई डिसीजन नहीं ले सकती है। अगर ये डिसीजन लेना है एडजुडिकेशन का तो यहाँ पे कोर्ट, ट्रिब्यूनल, लेबर कोर्ट, ये सारी जो यहाँ पे बॉडीज़ हैं ये ले सकती हैं। Thank you.